इस पर्ष, System for Pension Administration रक्षा, आईए देखते हैं कि इस पर्ष क्या है और किस तरह से ये पेंशनर्स को उनकी पेंशन पहुचाने में सहायता करता है। इसपर्ष, System for Pension Administration रक्षान. आईए इस वीडियो की ज़री देखते हैं कि इसपर्ष क्या है और ये किस तरह काम करता है. इसपर्ष एक ऐसा माध्यम है जो पेंशनर्स को उनकी पेंशन को शुरू करने से लेकर उनकी पेंशन को भुकतान करने तक की सुविधा पेंशनर्स को प्रदान करता है. डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहट हमारे डिपार्टमेंट यानि की डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट ने एक खास पहल की है जिसमें देश के दूर दराज इलाकों में रहने वाले सभी रिटायर्ट सैनिक पेंशन संबंधी ओनलाइन सेवाओं को आसानी से एक डिजिटल प्रोसेसिंग के तुरू सेवाएं प्रदान करने का एक माध्यम है इसमें किसी बहारी मीडियेटर का हस्तशेप नहीं है यानि की बैंक्स वगेरा को इन्वाल्व नहीं किया गया है उनको इन्वाल्व किये बिना ही पेंशन सीधे ही पेंशनर के खाते में जमा क करना पड़ता था जैसे कि सेंट्रलाइज इन्वार्मिशन की कमी या फिर पेंशन रिलेटेट क्वेरी का सही समय पर और सही तरह से एड्रस ना होना या फिर प्रोसेसिंग के दौरान होने वाली कमिया इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए इस पर्ष की जरूरत को सम पहुचाने की व्यवस्ता की गई है इस पर्ष बेनिफिट्स आइए देखते हैं कि इस पर्ष के क्या क्या बेनिफिट्स हैं टाइमली एंड करेक्ट पेमेंट टूदा पेंशन यानि की पेंशनर्स को समय पर सही राशी पहुचाना हैसल फ्री जेनरेशन ऑफ पी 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 उनको कोई दिक्कत ना आना accurate and real time status of pension यानि की pensioner यहाँ पर अपनी accurate pension सही समय पर जानक पाएगा इसके अलावा pensioner को ये सुविधा प्रदान की गई है कि वो इस पर्ष के portal पर mobile app पर और service centers जो पूरे देश में है वहाँ पर अपनी समस्याओं का नेराकरण कर सकते हैं वहाँ call centers बनाएगा है किसी भी तरीके की अगर कोई गिरवांस है कोई तकलीफ है कोई आपको शिकायत है तो उसके मामले में आप call centers में फोन करके आप पता कर सकते हैं इसके अलावा इस परष का एक महत्रपूर उद्देश है कि pensioners के पुराने पड़े हुए pending मामलों को सही समय पर निप्टारा किया जाएं आए देखते हैं कि यह इस परष किस तरह से काम करता है एक फ्लो चार्ट के जरिए आपको बताया जाएगा कि आपका pension किस तरह से इनिशेट होगा और किस तरह से आपके account में यह डिस्बस किया जाएगा रिकॉर्ड ऑफिस सबसे पहले रिकॉर्ड ऑफिस के द्वारा आपका discharge order फीट किया जाएगा जिसमें आपको जिसमें आपका pension claim जनरेट किया जाएगा इस pension claim में आपकी service detail और medical detail बने का काम record office करेगा और pay detail बने का काम PO के द्वारा किया जाएगा जब यह service detail और medical detail complete हो जाएंगे तो यह pension claim आपका audit के लिए PO में आ जाएगा आप चुकि audit का काम PO करता है इसलिए PO आपके service detail को भी verify करेगा medical detail को भी verify करेगा और साथ साथ pay detail को भी verify करके आपके इस पूरे pension claim को PCDAP प्रयागराज के पास भेज देगा इसके बाद जो pensioner है जैसे ही प्रयागराज के पास चला जाएगा इसके बाद जो pensioner है उनके mobile और email पर जो भी retire है उनका username और password का एक message आएगा और उसके बाद वो first portal को login कर सकते हैं यहाँ पर login करने के बाद pensioner को PDV यानि की pensioner data verification करना होगा PDV होने के बाद concern record office के द्वारा pensioner का discharge mark कर दिया जाएगा और जैसे ही record office discharge mark करेगा वैसे ही pensioner का PPO जनरेट हो जाएगा final PPO की सूचना आपको इस first portal और email और mobile पर मिल जाएगी इसके साथ ही साथ जैसे ही आपका यह detail पूरा हो जाएगा आपको सूचना आ जाएगी आपकी pension start हो जाएगी और every month यह pension की राशी आपके account में जमा होने लगेगी PDB यानि की pensioner data verification यह एक ऐसी facility है जो इस first portal पे आपको provide की जाएगी जिसमें before generation of final PPO आप चाहें तो आप अपना claim को audit करके check करके submit करवा सकते हैं इस process को pensioner data verification कहते हैं PDB के लिए आपको इस first portal पर login करना होगा login करने के बाद आपको अपनी service, medical और pay detail portal पर ही दिख जाएंगे यह value या data जो आपको दिखाई देगी उसको existing value कहा जाता है इन वे से कोई भी value या data आपको लगता है कि यह गलत है तो आप उस value को या data को सही करने के लिए request कर सकते हैं और जो value आप change करना चाते हैं उसे request value कहा जाता है अगर request value pay detail से संब्दित होगी तो आपका claim PO के पास वापिस चला जाता है उसी तरह अगर request value service detail से संब्दित है तो यह claim record office के पास वापिस चला जाएगा अगर existing value गलत है तो उसको change कर दिया जाएगा और अगर वो गलत नहीं है और सही पाई जाती है तो उसको ही existing value को ही final value माना जाता है यहाँ पर अगर आपकी value को change किया जा रहा है तो उसे final value के तोर पर ही आपको इस first portal पर दिखाये जाएगा